चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं। देखिए आज हमको पढ़ना है refraction through a compound slab. Okay, compound slab के द्वारा रिफ्रैक्शन जो होता है वो कैसे होता है इसको हम देखेंगे। तो टॉपिक है refraction through a compound slab. तो यहाँ कंपाउंड स्लैब का मतलब होता है हमारे पास पे एक दो या तीन से ज़्यादा, तीन, दो स्लैब, मिनिमम दो स्लैब है हमारे पास में। तो दो स्लैब में रिफ्रैक्शन कैसे होगा इसको हम देखेंगे। ओके, तो दो स्लैब में सबसे पहले मेरे पास पहली स्लैब है, इंसिडेंस एंगल बेटा आई वन है, इसको हम पीपीटी मोड में देखेंगे तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। चलिए ये देखिए, ये मेरे पास एक स्लैब है, दो स्लैब हैं, ऊपर का रेयरर मीडियम है, अंदर का डेंसर है, और अंदर का और डेंसर है, और बाद में रेयरर मीडियम है। बोलो डायग्राम क्लियर है?
हाँ सर।
ओके, बाहर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू ए, अंदर का म्यू बी और इधर का म्यू सी। ओके, और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के यदि मैं ऑर्डर की बात करूं तो सबसे ज़्यादा किसका है? सी का है, और सबसे कम ए का है, ए से बड़ा बी का, बी से बड़ा सी का है। और बाहर जब आप निकल आओगे तो फिर से यहाँ पे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना हो जाएगा? म्यू ए, क्योंकि यहाँ पे एयर है। ओके, क्योंकि एयर है। चलिए तो ये देखिए इस तरीके से रिफ्रैक्शन होगा। आप पढ़ के आ चुके हैं कि जब कोई लाइट रेयर से डेंसर की ओर जाती है तो it bends towards the normal. Bend होती है ना बेटा?
हाँ।
तो ये देखिए ये बेंड होगी नॉर्मल। आपने तीन नॉर्मल ड्रॉ कर लिए हैं, पहला नॉर्मल है, दूसरा नॉर्मल है, तीसरा नॉर्मल है, और इस तरीके से ये जो लाइट है ये लगातार कंटिन्यूसली जो है बेंड हो रही है, ठीक है ना। ओके, तो ये लाइट जो है कंटिन्यूसली बेंड हो रही है। एक मिनट बेटा, हाँ, लाइट कंटिन्यूसली बेंड हो रही है। अब आपको इसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के फॉर्मूले बनाने हैं, बट इसके लिए पहले एंगल देखो। Incidence angle I one, refraction angle R one. Then अगर ये एंगल आर वन है तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल से ये वाला एंगल भी कितना होगा बेटा? आर वन होगा कि नहीं होगा बताओ?
हाँ।
यस, ये एंगल अगर आर वन है तो ये एंगल भी हमारे पास कितना होगा? आर वन। क्लियर है ना?
आर वन।
हाँ, तो ये दोनों एंगल हमारे पास हो गए आर वन। ओके, और ये एंगल हमारे पास आर टू है तो ये एंगल भी कितना होगा? आर टू। क्लियर है? हम्म, तो हमारे पास ये एंगल आर टू हो गया।
हाँ।
और फाइनली ये जो एंगल होता है लास्ट वाला एंगल होगा आई वन, क्योंकि इंसिडेंट रे और रिफ्रैक्टेड रे जो होती हैं वो क्या होती हैं? पैरेलल होती हैं। इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे जो बाहर निकल रही है, ये दोनों रे क्या होती हैं? क्या पैरेलल होती हैं। तो ये एंगल आई वन के इक्वल होगा। कल मैंने पढ़ाया था कि incidence angle I one is equal to emergent angle E. Clear है?
कुछ पूछना है यहाँ तक बेटा? कुछ पूछना है?
नहीं सर।
चलिए तो देखिए पहला क्या बनेगा? A mu B first relative refractive index medium A से मीडियम बी में A mu B equal to sine I one upon sine R one second B mu C equal to sine R one upon sine R two and third C mu A equal to sine R two upon sine I one ठीक है ना? C mu A is equal to sine I two upon sine I one देखो बेटा अब इसको कैसे करेंगे? अगर तीनों का मल्टीप्लाई आप कर दो, अगर तीनों का मल्टीप्लाई कर दोगे तो देखो ये I one से I one cancel हो जाएगा मल्टीप्लाई करने में आर वन से आर वन कैंसिल हो जाएगा और are to से are to cancel हो जाएगा तो तीनों का मल्टीप्लाई करने पर वन आया। बोलो ये समझ में आया कि नहीं आया?
हाँ सर।
हम्म तो A mu B into B mu C into C mu A equals to कितना हो गया? वन। क्लियर है? क्लियर है?
हाँ सर।
ओके अब देखिए यदि इन दोनों को मैं साथ में ले लूं, so A mu B multiplied by B mu C is equal to one upon C mu A, one upon C mu A होएगा कि नहीं होएगा बताओ?
हम्म। होगा।
यस। और कल मैंने बताया था कि one upon C mu A is equal to क्या होता है? A mu C. One upon C mu equal to A mu C. Clear है?
हम्म,
यस। तो इस तरीके से अपन को इसको सॉल्व करना पड़ेगा। एनी प्रॉब्लम?
No sir.
तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है ना। सो, क्या बन जाएगा अपने पास? देखो बेटा ये अपने पास बनेगा A mu B into B mu C is equals to, यदि मैं इसको इसके नीचे ले जाऊं, वन के नीचे इसको ले जाता हूं, तो ये मेरे पास क्या बनेगा? A mu B multiplied by B mu C is equal to one upon C mu A. और निशांत कल मैंने बताया था one upon C mu A क्या कहलाएगा? बोलो निशांत। ये कहलाएगा ए म्यू सी, वन अपॉन ये कहलाएगा ए म्यू सी।
सर हाँ ए म्यू सी।
सिमिलरली अगर आप बी म्यू सी को रोक लें तो बी म्यू सी को यदि आप रोकेंगे तो B mu C is equal to A mu C, A mu C, B mu C को आपने रोक लिया है तो B mu C is equals to, इसको थोड़ा सा मैं सॉल्व करके दिखा देता हूँ तो ज़्यादा बेहतर क्लियर होगा। देखिए अगर आप कह रहे हैं कि A mu B into B mu C into C mu A equals to one, so B mu C is equals to कितना हो जाएगा? One upon A mu B into one upon C mu A. Okay, क्लियर है ना? So B mu C is equal to, अब आप एक काम करिए, यहाँ पे इसको यदि ऊपर ले जाएँगे तो one upon C mu A, one upon C mu A किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? ये कन्वर्ट हो जाएगा ए म्यू सी में। सो ये बन जाएगा ए म्यू सी, अच्छे से लिखता हूँ, A mu C upon A mu B. बोलो क्लियर हुआ? बोलो क्लियर हुआ बच्चों?
Yes sir.
A mu C upon A mu B. तो लॉजिक की बात क्या है बेटा? लॉजिक की बात यह है कि अगर आपके पास कोई मीडियम है, कोई मीडियम मान लीजिए आपके पास सपोज डब्लू म्यू ग्लास है, डब्लू म्यू ग्लास, इसको आप क्या लिख सकते हो? इसको आप लिख सकते हो एयर म्यू ग्लास, एयर के रिस्पेक्ट में ग्लास का डिवाइडेड बाई एयर के रिस्पेक्ट में वाटर का। क्लियर है? देखिए जरा, B mu C equal to A mu C upon A mu B, ठीक ना। बी म्यू सी की वैल्यू क्या आ रही है? Equal to A mu C upon A mu B. Clear है कि नहीं है क्लियर?
Yes sir.
चलो कोई दिक्कत तो नहीं है ना? चलिए, तो इस तरीके से ये हमारा जो है, ये जो हमारा है ये कहलाता है आपका refraction through the compound slab.
नहीं।
Nishant एकदम क्लियर है, कुछ पूछना है क्या इसमें?
नहीं सर।
चलिए अब इसके बाद आते हैं बच्चों apparent depth. Okay, apparent depth and real depth. Heading डालिए बच्चों, apparent depth of a liquid, apparent depth of a liquid. Yes, क्या होती है apparent depth of a liquid? बेटा जब आप किसी सिक्के को पानी में डालते हैं, किसी सिक्के को टब में डालते हैं, तो वो जो सिक्का होता है वो टब से थोड़ा सा ऊँचा, थोड़ी सी हाइट पे दिखाई देता है। मतलब एक्चुअल जो उसकी गहराई है वो उतनी नहीं होती है, रादर वो थोड़ा सा ऊंचाई पे आपको दिखाई देता है। तो जो एक्चुअल गहराई होती है वो कहलाती है उसकी रियल डेप्थ, मगर जहाँ पर वो आपको दिखाई देता है वो कहलाता है उसका एपरेंट डेप्थ। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, तो जहाँ पर एक्चुअली वो
सर ये एक बार और रिपीट कर दो।
यस बेटा एक बार एक्सप्लेन करूँ?
सर अपने आप एक बार और रिपीट कर दो।
हाँ बेटा फिर से रिपीट कर रहा हूँ। जैसे देख लो कि मान लो आपने क्या है, आपके पास कोई ग्लास है, कुछ भी है, ये कोई टम्बलर है, और आपने इस टम्बलर में ग्लास में किसी सिक्के को डाला है, ओके, सिक्के को डाला है, तो वो ये अपने वाटर लेवल से ऊपर से जितनी हाइट पे नीचे गहरा है, this is called H. तो एच को हम क्या बोलते हैं? Real depth. H is called real depth, okay. But आग इसकी इमेज आपको थोड़ा सा ऊपर दिखाई देगी, जो इसका थोड़ा सा इमेज जाई रहेगी वो ऊपर दिखाई देगी, मगर मतलब सिक्का एग्जैक्ट नीचे नहीं दिखाई देगा, सिक्का आपको उसकी एक्चुअल एक्चुअल से थोड़ा सा हाइट पे दिखाई देगा। तो ये कहलाएगी इसकी अपैरेंट डेप्थ, मतलब कि धोखा वाली डेप्थ जो सही नहीं है। So that is called apparent depth. अब ये आया समझ में कि नहीं आया? बोलो बेटा।
बोलो क्लियर कि not clear Harshita?
हाँ सर।
Harshita not clear?
Yes sir.
Okay चलिए देखिए तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको। इसको हम सॉल्व करने के लिए, यस, इसको देखिए कैसे है, इसका डायग्राम देखते हैं। न-, निशांत आवाज़ आ रही मेरी क्लियर एकदम? कोई लैग है क्या?
Yes sir.
हाँ आवाज़ आ रही ना मेरी एकदम क्लियर एग्जैक्टली?
हाँ हाँ सर क्लियर है।
ओके ठीक है। So Nishant you please continue. Okay, थोड़ा सा हर्षिता का लैग आ रहा है आवाज़ में, तो रिप्लाई थोड़ा आप देते रहिएगा। ये देखिए आपके पास एक ग्लास है और इस ग्लास में ऊपर का मीडियम रेयर होगा, that is medium refractive index of air mu A, and नीचे का मीडियम डेंसर है, that is equal to mu B. Is it clear now?
Yes sir.
चलिए ये देखिए आपने यहाँ पर कोई सिक्का गिराया है, ये सिक्के की पोजीशन है ओ। ओके, अब देखिए इसका कैसे, इसका इमेज डायग्राम कैसे बनेगा। सबसे पहले ये चलेगी रेज, अब ये देखिए ये जो रेज है ये डेंसर से रेयरर जाएगी तो it will bend away from the normal, हाँ या ना?
हाँ सर।
तो एक रे जो जाएगी वो नॉर्मल से अवे बेंड हो जाएगी और दूसरी रे जो है वो सीधी की सीधी निकल जाएगी। ओके,
Yes sir.
क्योंकि, क्योंकि रे की परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कोई रिफ्रैक्शन नहीं होता है तो दूसरी वाली रे सीधी की सीधी निकल जाएगी। अब यदि आप इसका इमेज देखना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, आप जो है ये जो रे है जो बाहर की तरफ जा रही है डेविएट होकर के, इसे आप इमर्ज करेंगे पीछे की तरफ, तो आपको ये दिखाई देगा इसका virtual image. Okay, O dash. So O dash क्या है, सिक्के की जो इमेज बन रही है वर्चुअली वो उसकी वर्चुअल इमेज है, और ओ क्या है, वो उसकी रियल पोजीशन है, ठीक ना। तो ये नॉर्मल था और ओ डैश इसकी क्या है, वर्चुअल इमेज। एच ए, अब यहाँ पे दो प्रकार की हाइट आपको दिख रही है, एक H A means apparent height and H R means real height, और you can say depth. So H A is called apparent depth and H R is called real depth. बोलो क्लियर है बच्चों?
हाँ सर।
चलिए अब देखते हैं, यदि हम बात करते हैं लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन की, रिफ्रैक्शन की, तो इंसिडेंस एंगल कितना बनेगा बेटा, देखिए ध्यान से, यहाँ पर इंसिडेंस एंगल जो है यहाँ पर बनेगा, ये वाला पार्ट बनेगा इंसिडेंस एंगल। मैं इसको हाईलाइटर करता हूँ, उससे समझ में ज़्यादा बेहतर आएगा। ये देखिए यहाँ पर बनेगा आपका इंसिडेंस एंगल आई, और इंसिडेंस एंगल आई के लिए ये बनेगा आपका इंसिडेंस एंगल आर। ओके, ये इंसिडेंस एंगल आई है, ये इंसिडेंस एंगल आर है। वर्टिकल अपोजिट एंगल के कंसेप्ट से अगर ये आई है तो ये भी क्या बनेगा, आई बनेगा, और अगर ये आर है तो इसको एक्सटेंड करने पर ये भी कितना बनेगा, आर बनेगा। बोलो क्लियर कि not clear?
Yes sir.
Okay, ये हो गया। Now B mu A, light कहाँ से जा रही है? बी से, और कहाँ पर जा रही है? ए पे। तो B mu A is equal to sine I upon sine R, और you can say A mu B is equal to sine R upon sine I.
Yes. A mu B sine
A mu B is equal to sine R upon sine I.
हाँ।
Clear है?
हाँ sir.
Okay, sine R upon sine I, ठीक है ना। So A mu B is equal to sine R upon sine I. अब मेरे को थोड़ा सा यहाँ पे पेन चलाना पड़ेगा तो मैं आपकी मदद करता हूँ। देखिए A mu B is equal to sine upon sine I. Harshita कोई डाउट है किसी पॉइंट पे तो पूछिए। Your turn Harshita.
Sir वो तो लेफ्ट कर गई।
Okay, left कर गई है। So A mu B equal to sine R upon sine I कैसे सॉल्व होगा देखो बेटा, यहाँ पे ए म्यू बी को देखो ध्यान से, A mu B is equal to sine R upon sine I. बेटा साइन are के लिए ध्यान से देखो, आप इस वाले एंगल को देखो, साइन are के लिए जो है आप कौन से एंगल को देखोगे, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। यदि हाइपोटेनस देखोगे तो गड़बड़ हो जाएगा, इधर से देखोगे तो इसमें नहीं आएगा, बनेगा। Okay okay, yes, sine R perpendicular upon hypotenuse, exactly. हाँ जी, चलो देखो, तो sine R is equal to perpendicular, बेटा परपेंडिकुलर ये वाली है, ये परपेंडिकुलर है, इसको एक्स मान लो, तो परपेंडिकुलर एक्स है और अपॉन हाइपोटेनस बेटा यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी, बोलो क्लियर है, होगा कि नहीं होगा?
हाँ सर होगा।
तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो ये बन जाएगा एक्स अपॉन यहाँ से लेकर के यहाँ तक की दूरी, इसका नाम है ओ डैश, इसका नाम ले लो ए, सो ये क्या बन जाएगा O dash A. Now sine I is equal to perpendicular upon hypotenuse, again perpendicular कितना है बेटा, एक्स है कि नहीं है,
हाँ सर है।
ये बड़े वाले ट्रायंगल के लिए, और हाइपोटेनस कितना बनेगा O A, X upon O A, clear.
O A.
X से एक्स हो जाएगा cancel, so A mu B equal to sine R upon sine I, that is equal to O A upon O dash A.
हाँ।
O A चला जाएगा ऊपर। अब देखो ओ से लेकर के ए, ओ से लेकर के ए तक की दूरी, ये जो गैप होता है ये कोई बहुत बड़ा गैप नहीं होता है, मतलब ए पॉइंट को आप यहाँ पर कंसीडर मान सकते हो, मतलब ये जो पॉइंट है ये यहीं के लगभग बराबर मान सकते हो। तो ये जो डिस्टेंस बनेगी ये टोटल हाइट बन जाएगी कि नहीं बन जाएगी बताओ?
हाँ सर।
तो ये बन जाएगी अपने पास कितनी, total height upon total height upon, और ये वाली क्या बन जाएगी अपने पास बेटा, ये ये डिस्टेंस जो है ओ डैश, ओ डैश से लेकर के ए तक की दूरी, ए को फिर यहाँ ले आओगे तो ये बन जाएगी apparent height, H real upon H apparent. Clear कि not clear?
हाँ sir.
Okay, so A mu B is equal to H real upon H apparent. So H apparent को ऊपर जान दो, apparent height is equal to real height divided by A mu B. बोलो क्लियर है? नोट कर लो।
हाँ सर।
हाँ, इसको नोट करिए क्योंकि ये ऐसा सॉल्व नहीं कराया मैंने उसमें, इसको नोट करिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और नोट कर लीजिए।
हाँ। हाँ सर, हो गया।
Okay, so H apparent equal to H R upon A mu B. इस तरीके से आप एपरेंट हाइट निकाल सकते हैं। ठीक है हर्षिता, क्लियर है?
हाँ सर।
ओके, कहीं पे डाउट हो प्लीज़ पूछिए, मैं दस बार बताऊँगा आपको। कहीं पे डाउट है तो चुप मत रहिए, ज़रूर पूछिए। एक बार दो बार में समझ में नहीं आएगा बट तीसरी बार में ज़रूर आएगा। चलिए तो देखिए कैसे सॉल्व करते हैं, ये आ गया फॉर्मूला। तो A mu B is equal to H real upon H apparent. So H apparent equal to कितना आ जाएगा, H R upon A mu B. चलिए, अगर कई सारे लिक्विड हो, this is not very much important, ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर कई सारे लिक्विड हों तो सबके अलग अलग, अभी आपने क्या देखा, एपरेंट इक्वल टू होता है H real upon A mu B. Okay, तो यदि कई सारे लिक्विड हों तो क्या हो जाएगा, अलग अलग उनकी हाइट और अलग अलग म्यू का सम होता जाएगा। मतलब कि अगर कई सारे लिक्विड हो, जैसे आपने ये पहला लिक्विड है, फिर ये दूसरा लिक्विड है, फिर ये तीसरा लिक्विड है, इस तरीके से लिक्विड कई सारे भरे हुए हों। ओके, पहले लिक्विड की हाइट है एच वन, की है एच टू, तो जो टोटल एपरेंट हाइट निकलेगी वो कितनी निकलेगी, वो निकलेगी H one upon mu one plus H two upon mu two plus H three upon mu three. और हम इसको लिख सकते हैं सिग्मा फॉर्म में, sigma H I upon mu I. Not important, ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, इसे कोई क्वेश्चन अभी तक नहीं बना है, ठीक ना, तो ज़्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं, स्क्रीनशॉट बस ले लीजिए, आपके नॉलेज के लिए मैंने बता दिया। डन,
हाँ सर, ले लिया।
यस। चलिए अब देखते हैं एपरेंट शिफ्ट कितना होता है बच्चों। एपरेंट शिफ्ट वेरी सिंपल, बहुत ही निकालना है। एपरेंट शिफ्ट क्या है, ओरिजिनल डेप्थ कहाँ थी, यहाँ पर थी, बट दिखाई कहाँ पे दे रहा है, यहाँ पे दे रहा है। तो ये जो कहलाता है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक के गैप को हम क्या बोलते हैं, shift, delta H. Okay, delta H shift equal to कितनी है, real depth minus apparent depth, real depth minus apparent depth. तो कैसे करोगे, एच रियल माइनस एपरेंट कैसे करोगे बच्चों, एच रियल अपॉन म्यू, ये अभी पढ़ा है मैंने फॉर्मूला। तो एच रियल कॉमन ले लो, कितना बनेगा, one minus one upon mu, ठीक है बेटा। So delta H apparent depth equal to H real one minus one by mu. Clear है बच्चों?
हाँ सर।
नोट कर लीजिए। तो ये एपरेंट डेप्थ है, H real into one minus one by mu, sorry apparent depth नहीं, शिफ्ट है ये, शिफ्ट, एपरेंट शिफ्ट है। डन, आगे बढ़ें।
हाँ सर।
ओके चलिए, तो ये शिफ्ट कहलाता है। अब टिप्स की बात कर लें बच्चों, इसको मैं इरेज कर देता हूँ, इसके बाद मैं टिप्स की बात करता हूँ। ये मैंने इरेज इंक कर दी है। अब मैं इसके बाद टिप्स की बात करता हूँ। फर्स्ट टिप्स है, If the observer is in the rarer medium and the object is in denser medium, then HA less than HR. अगर ऑब्जर्वर जो है वो रेयरर मीडियम में है और, अ, ऑब्जर्वर जो है रेयरर मीडियम में है और ऑब्जेक्ट जो है डेंसर मीडियम में है, तो जो एपरेंट डेप्थ होगी वो एपरेंट डेप्थ होगी जो वो रियल डेप्थ से क्या होगी, कम होगी। एपरेंट डेप्थ जो होगी वो रियल डेप्थ से कम होगी। Okay, example, to a bird a fish appears to be nearer than the actual depth. मतलब कि यही सिचुएशन की बात की जाए कि ऑब्जर्वर अगर आँख लगा के बाहर बैठा है, जैसे मान लीजिए आप आँख लगा के बाहर से देख रहे हैं और मछली एक्चुअली यहाँ पर है, तो आप अगर आँखों से देखेंगे तो मछली आपको यहाँ नहीं दिखाई देगी, फिश आपको यहाँ पर दिखेगी, फिश आपको यहाँ पर दिखाई देगी, क्योंकि आपकी जो म्यू ए कम है और म्यू बी ज़्यादा है। ओके, क्लियर हुआ? सो अगर इस तरीके से आप देखेंगे, सो एच एपरेंट जो होगी वो कम होगी और एच रियल जो होगी वो ज़्यादा होगी। क्लियर है बच्चों कि नहीं हुआ क्लियर? एक्सप्लेन करूं?
Yes sir, clear.
Okay, और अगर आप जो है ऑब्जर्वर अगर डेंसर मीडियम में है, मतलब अगर कोई पानी के अंदर है और वो बाहर देख रहा है, if the observer is in denser medium and the object is in rarer medium, then H apparent is greater than H real. उस समय एपरेंट डेप्थ ज़्यादा होगी और रियल डेप्थ कम होगी। To a fish the bird appears to be farther than actual height. मतलब जो अंदर मछली है उसको जो, अ, बर्ड है वो और ज़्यादा दूर पे दिखाई देगी एक्चुअली जहाँ पर है वो। मतलब फिश को लगेगा कि वो बहुत दूर है, मगर बर्ड को लगेगा कि फिश थोड़ा सा ऊपर है। बोलो क्लियर कि not clear?
Clear.
हम्म, चलिए ठीक है, तो ये हो गया। अब इसके बाद अगला पॉइंट आता है बच्चों, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन की बात करते हैं कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन क्या हुआ करता है। Okay, total internal reflection, total internal reflection TIR is the phenomenon of complete reflection of light into the same medium for angle of incidence greater than the critical angle of that medium. देखिए कहाँ से होती है इसकी शुरुआत। आपने देखा था, कल मैंने बताया था कि जब कोई रे जब कोई रे डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाती है तो आपको पता है कि रे जो होती है अवे फ्रॉम द नॉर्मल जाया करती है। ये देखिए ये चीज़ है। अगर आपने इंसिडेंस एंगल और बढ़ा दिया, चलिए मैं इंसिडेंस एंगल कलर वाइज बढ़ाते जाता हूँ, आपने इंसिडेंस एंगल और बढ़ा दिया, ये देखिए इंसिडेंस एंगल आपने और बढ़ा दिया तो रिफ्रैक्शन एंगल और बढ़ जाएगा, है ना। आपने इंसिडेंस एंगल थोड़ा और बढ़ाया, आपने इंसिडेंस एंगल इतना कर दिया, थोड़ा बढ़ा करके इतना कर दिया एंगल, तो रिफ्रैक्शन एंगल कितने डिग्री 90 डिग्री। यस, ये लाइन ऐसे हो गई, तो ये एंगल कितने रिफ्रैक्शन का 90 डिग्री। बोलो क्लियर कि not clear? Clear कि not clear?
Yes sir, clear.
So incident angle की वो वैल्यू जिसके लिए रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री होता है उसको हम बोलते हैं क्रिटिकल एंगल। मतलब क्रिटिकल एंगल में इंसिडेंस एंगल को आईसी बोला जाता है और रिफ्रैक्टेड एंगल कितने डिग्री होता है 90 डिग्री। बच्चों स्क्रीनशॉट ले लो। The value of incidence angle at which refracted angle equal to 90 degree is called critical angle. Incidence angle की वो वैल्यू जिसके लिए रिफ्रैक्टेड एंगल 90 डिग्री हो उसको हम क्रिटिकल एंगल बोलते हैं। क्लियर है?
हाँ सर।
Yes sir.
Yes, तो यहाँ पे refracted angle equals to 90 degree ये कहलाएगा आपका क्रिटिकल एंगल। चलिए I is equals to I C R. अब अगर आप इससे ज़्यादा जो है, इससे ज़्यादा अगर आप रेज को बढ़ाना शुरू करते हो, एंगल अगर आप और ज़्यादा देते हो बेटा, यदि आपने एंगल और बढ़ाया तो रेज क्या होंगी, 90 तो हो चुकी हैं, अब नीचे मुड़ के आ जाएँगी। मतलब अगर आपका इंसिडेंस एंगल क्रिटिकल ज़्यादा है तो रेज जो होती हैं वो सेकेंड मीडियम में ना करके रेदर फर्स्ट मीडियम में वापस आ जाती हैं, उसी मीडियम में वापस आ जाती हैं। This event is called total internal reflection. समझ में आया? क्लियर हुआ बच्चों?
Yes sir.
यस, तो this is called total internal reflection. Screenshot ले लो। अब इसके बाद हम आगे सॉल्व करते हैं। चलें करें?
Yes sir.
Okay, yes, ये देखिए टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। पढ़िए निशांत।
Total internal reflection is the phenomenon of complete reflection of light back into the same medium for angles of incidence greater than the critical angle of that medium.
Yes exactly अगर जो इंसिडेंस एंगल होता है वो greater than the critical angle हो जाए तो लाइट उसी मीडियम में वापस चली जाती है। फॉर एग्जांपल देखिए, रेयरर मीडियम है ऊपर का, नीचे का है डेंसर मीडियम है, तो ये फिनोमेनन कब होती है? जब लाइट डेंसर से रेयरर जाती है। ये देखिए, अगर ये सिचुएशन है, अगर लाइट नॉर्मल निकलेगी तो अनडेविएटेड सीधा निकल जाएगी। ओके, अगर इस तरीके से जाएगी, ये देखिए, तो ये लाइट का पार्ट जो है, ये लाइट का पार्ट जो है रिफ्रैक्ट हो गया। ओके, दूसरे में देखिए ये लाइट का पार्ट थोड़ा सा कम रिफ्रैक्ट हुआ है। तीसरे में ये देखिए लाइट का जो पार्ट है वो लौट करके आ गया है, लौट करके आ गया है, मतलब रिफ्रैक्शन बिल्कुल नहीं हुआ है, टोटली टोटली रिफ्लेक्शन हो गया है। तो जो फोर्थ वाला केस आपको दिख रहा है वो दिखा रहा है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन, ठीक है ना। एक मिनट, सॉरी बेटा, ये टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन नहीं, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन इसके बाद में आएगा, क्योंकि यहाँ पर रिफ्रैक्शन एंगल 90 डिग्री है, सॉरी बच्चों, तो ये क्रिटिकल एंगल का केस है, ये एंगल कहलाएगा आईसी, क्रिटिकल एंगल। तो देख लीजिए, यस एग्जैक्टली ये एंगल आईसी है। अब इसके बाद अगर आप लाइट का इंसिडेंस एंगल बढ़ाएँगे तो लाइट उसी मीडियम में वापस चली जाएगी, और इसके लिए incidence angle should be greater than the critical angle, और इंसिडेंस एंगल क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होगा, तो ये कहलाएगा आपका टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। एक बार फिर से मैं डायग्राम क्लियर करता हूँ आपके लिए, कोशिश करूँगा, नहीं समझ में आओ तो समझ में आ गया हो। चलिए देखिए, फर्स्ट रेज ऐसी निकल गई without any deviation, second rays जो है वो इस तरीके से जो है डेविएट होगी। आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये रिफ्रैक्ट हो रही है और इसका थोड़ा सा पार्ट जो होता है रिफ्लेक्ट होता है। फिर अगर इंसिडेंस एंगल और बढ़ाएँगे तो मोस्ट ऑफ द पार्ट इसका रिफ्रैक्ट हो जाएगा और थोड़ा सा पार्ट इसका रिफ्लेक्ट होगा। फिर इंसिडेंस एंगल आप 90 डिग्री, सॉरी इंसिडेंस एंगल आप क्रिटिकल के पास ले जाएँगे तो इसका ज़्यादा सा पार्ट जो है रिफ्रैक्ट हो जाएगा सरफेस के पैरेलल आर इक्वल्स टू 90 बना करके, और थोड़ा सा पार्ट रिफ्लेक्ट होगा। बट यदि आप इंसिडेंस एंगल ज़्यादा रखते हैं, इंसिडेंस एंगल जो है क्रिटिकल से ज़्यादा रखते हैं, तो लाइट जो होती है टोटली उसी मीडियम में वापस लौट करके आ जाती है। This phenomenon is called total internal reflection. Clear है? Is it clear?
Yes sir.
Okay, अब condition of total internal reflection मैं बता दूं। First, the incident ray must be optically, the incident ray must be in optically denser medium. मतलब जो इंसिडेंट रे है उसे ऑप्टिकली डेंसर मीडियम में होना चाहिए। बोलो क्लियर? मतलब जो रेज हैं वो डेंसर टू रेयरर जानी चाहिए। क्लियर है?
Hello,
Yes sir.
हाँ, and second the angle of incidence in the denser medium must be greater than the critical angle for the pair of media in contact. पढ़ो कंडीशन ऑफ टीआईआर पढ़ो Nishant, first.
The incident ray must be optically denser medium.
Hmm, second condition.
The angle of incidence in the denser medium must be greater than the critical angle for the pair of media in contact.
Okay, तो जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है in the denser medium must be greater than the critical angle, okay, for the pair of media in contact. Any problem? बन जाएगा।
हाँ सर।
हाँ बेटा कोई डाउट आपको?
नहीं सर।
हाँ, और हर्षिता आपसे पूछ रहा हूँ।
सर वो, वो फिर लीव कर गई।
ओके चलिए अब देखते हैं अगला है condition of critical angle. Critical angle और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और क्रिटिकल एंगल के बीच में लिए रिलेशन है। तो अभी अभी आपने देखा था कि अभी अभी आपने देखा था कि क्रिटिकल एंगल के लिए I equal to कितना होता है आई सी, और आर इक्वल्स टू कितना होता है 90 डिग्री, वो लोग है ना।
हाँ सर।
चलिए तो देखिए क्या है कंडीशन बेटा, ग्लास से एयर में G mu A equal to sine I upon sine R. हाँ, साइन आई की जगह आई सी हो जाएगा, आर की जगह 90 degree, that is equal to sine I C. So G mu A is equal to sine I C, और जी म्यू ए को हम क्या लिखते हैं one upon A mu G. So one upon A mu G बन जाएगा अपने पास कितना sine I C. So A mu G equals to one upon sine I C. चलो इसको नोट करो, समझ में ना आए तो फिर से बताओ। क्लियर हुआ ये कैसे आया? अक्षत, अक्षत बोल रहा हूँ, निशांत, क्लियर हुआ ये कैसे आया?
हाँ हाँ सर।
हाँ सिंपल है, स्नेल का लॉ लगा दिया गया है और कुछ भी नहीं, स्नेल्स लॉ लगा दिया गया है।
हाँ स्नेल्स का।
Okay, so sine I C equals to one upon A mu G,
ठीक हाँ सर लिख लिया।
sine I C equals to one upon A mu G. Okay
Yes sir.
बन जाएगा
हाँ सर।
ये sine I C upon one upon A mu G. अब ध्यान से देखिए कि मैंने क्या बताया था आपको, sine I C equals to one upon A mu G, one upon A mu G का मतलब mu G by mu A, तो ये पलट करके आएगा कितना, mu A upon mu G. Clear?
जी। हाँ sir.
Okay, sine I C equal to mu और लैम्डा के इनवर्स रिलेशनशिप होता है, this equal to lambda G by lambda A. ठीक है, नोट कर लो, lambda G by lambda A.
हाँ sir.
Lambda g by lambda A, clear?
हाँ सर लिख लिया।
ओके, ध्यान से देखिए कि, अ, साइन आई सी जो है equal to one upon A mu g. A mu g मतलब refractive index mu, and mu is inversely proportional to lambda हुआ करता है। So sine I C is proportional to lambda, sine I C is proportional to lambda, मतलब लैम्डा जितना ज़्यादा होगा क्रिटिकल एंगल उतना ज़्यादा होगा। तो लैम्डा सबसे ज़्यादा किसका होता है? कलर का। तो रेड कलर के लिए क्रिटिकल एंगल की वैल्यू मैक्सिमम होती है। लैम्डा सबसे कम किसका होता है? वायलेट कलर का। वायलेट कलर के लिए लैम्डा की वैल्यू सबसे, अ, कम होगी।
कम।
समझ गए?
हाँ सर हाँ।
हाँ, कैसे आया एक बार फिर से देख लो। अभी अभी हमने बताया आपको, इसको मैं इरेज कर रहा हूँ, इरेज, यस। अभी अभी मैंने आपको बताया कि साइन आई सी क्रिटिकल एंगल का sine theta is equal to one upon mu A mu g. A mu g को म्यू कह लो क्योंकि ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ना, absolute with respect to A, मतलब वन अपॉन म्यू। और मैंने आपको बताया था कि mu is inversely proportional to lambda, तो one upon mu proportional to lambda मतलब sine of I C proportional to क्या हो जाएगा? लैम्डा। मतलब जिसका लैम्डा ज़्यादा होगा उसका क्रिटिकल एंगल ज़्यादा होगा, और जिसका लैम्डा कम होगा क्रिटिकल एंगल कम होगा। तो सेवन कलर में सबसे ज़्यादा वेवलेंथ किसका होता है? रेड कलर का। तो रेड कलर के लिए क्रिटिकल एंगल सबसे ज़्यादा होगा। और सेवन कलर में सबसे कम वेवलेंथ किसका होता है? वायलेट कलर का। तो वायलेट कलर के लिए क्रिटिकल एंगल सबसे कम होगा।
वॉयलेट
ठीक है,
कम होगा। हाँ सर।
चलिए नोट कर लीजिए। कल आपने होमवर्क करके क्यों नहीं दिए थे?
सर वो फाइल लिख रहा था स्कूल की।
ठीक है,
सर आज भेज देता हूँ।
चलो ठीक है। सो ये हो गया। हाँ, कुछ पूछना है इसमें?
नहीं सर हो गया।
ठीक है, इसको इरेज करेंगे। ठीक है, तो लिख लो इसको, sine I C is equal to lambda g upon lambda A, because mu के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है तो लैम्डा के प्रोपोर्शनल होगा डायरेक्टली, तो lambda g upon lambda A.
चलो। हम्म।
हाँ सर।
ठीक है हाँ sine I C equal to one upon A mu g, ये तो हम प्रूव कर चुके। और एक कॉशी का फॉर्मूला होता है, लिखिए one upon A plus B lambda square. Useless है, कोई काम का नहीं है फॉर्मूला, बस नॉलेज के लिए समझ लो। ये जो पार्ट लिखा हुआ है कोई काम का नहीं है, यूजलेस एक तरीके से अपने सिलेबस के अकॉर्डिंगली। अब लास्ट में लिखो application of T I R, total internal reflection के एप्लीकेशन, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के application, very very important T I R के एप्लीकेशंस। सो पहला इसका एप्लीकेशन है मिराज फॉर्मेशन, मतलब जो मिराज बनती है।
हाँ सर।
ओके,
हाँ।
तो इसका पहला एप्लीकेशन है मिराज फॉर्मेशन, दूसरा एप्लीकेशन है लूमिंग, तीसरा एप्लीकेशन है total reflecting prism, fourth application है optical fibre and fifth application है sprinkling of sparkling of diamond. तो ये थ्योरेटिकल पार्ट है, ये आप बुक से पढ़िएगा कि इनका मीनिंग क्या होता है। बस इसमें थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये ऑप्टिकल फाइबर। तो ऑप्टिकल फाइबर की मैं आपको वर्किंग दिखा देता हूँ। ऐसे कुछ ऑप्टिकल फाइबर जो होते हैं एक तरीके के फाइबर्स होते हैं जिसमें अंदर एक कांच लगा होता है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है, सॉरी ज़्यादा होता है, और इसके ऊपर जो कांच लगा होता है जैकेट के पास में उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होता है। तो अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज़्यादा है और पीछे का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, कम है। तो जो लाइट है वो लेस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से ज़्यादा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की ओर चढ़ेगी। तो क्या यहाँ पे हो जाएगा इसका, इस पॉइंट पे होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और लाइट लौट करके वापस आती है। फिर से इसका टी I R होगा, लाइट यहाँ जाएगी, से लाइट लौट के वापस आएगी। इस तरीके से जो लाइट है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन सफ़र करती है। ओके, लाइट जो है टी I R सफ़र करती है और लाइट जो है लॉन्ग डिस्टेंस तरीके से टी I R करते हुए हर पॉइंट पर ट्रेवल कर जाती है। तो ये कहलाता है ऑप्टिकल फाइबर। और ऐसा कम्युनिकेशन जो लाइट को एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक भेज दे, इसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन, और ये कहलाता है optical fibre communication, O F C. Done.
हाँ सर।
Okay, चलिए तो यहाँ पर इसको फिनिश करते हैं। कल से हम लोग पढ़ेंगे स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस। ओके, इतना अच्छे से कर लीजिए और अच्छे से इसको बुक से देख के एक बार नोट्स वगैरह प्रॉपर बना लो, इसको अच्छे से रीड कर लो, क्वेश्चंस कर लो, न्यूमेरिकल कर लो, और कल अपन पढ़ेंगे स्फेरिकल रिफ्रैक्टिंग सरफेस। ठीक है,
हाँ सर।
चलिए।